मम्मा, मेरा जन्मदिन संडे को है, भूल ना जाना। इस बार मैं अपने जन्मदिन पर रिमोट वाली कार लूंगा।
बेटा मुझे याद है, तुम्हारे पापा ने तुम्हारे लिए रिमोट वाली कार ऑर्डर कर दी है और चॉकलेट केक भी ऑर्डर पहले से ही कर दिया है, जिस पर मेरे कालू का नाम लिखा होगा।
मम्मा, ranochidiya की बेटी टुनटुनी का भी जन्मदिन संडे को ही है। और मम्मा, आप देखना, सभी दोस्त तो मेरे ही जन्मदिन में आएंगे और टुनटुनी फिर से अपना जन्मदिन अकेले ही मनाएगी।
ठीक है, अब ये लो मोबाइल और गेम खेल लो। मैं पार्लर जा रही हूँ, मुझे अपना मेकअप करवाना है।
ये कहकर गौरी अपने बेटे को मोबाइल देकर वहां से चली जाती है और उसका बेटा कालू मोबाइल में गेम खेलने लगता है।
मम्मा चलो नदी पर चलते हैं, मैं पानी भी पी लूंगी और वहाँ पर मेरी दोस्त भी आई होंगी, मैं उनसे मिल लूंगी।
फिर ranochidiya अपनी बेटी टुनटुनी चिड़िया के साथ नदी पर चली जाती है। वहाँ गौरी कौवी भी बैठी थी।
अरे चिड़िया, मैं तो नदी पर नाखून साफ कर रही थी, वो ना मैं आज पार्लर जा रही हूँ। आजकल मैं बहुत तैयारियों में लगी हुई हूँ। मेरे बेटे कालू का जन्मदिन जो आने वाला है, संडे को है मेरे बेटे का जन्मदिन।
मेरी टुनटुनी का जन्मदिन भी संडे को ही है। हम अपनी बेटी का जन्मदिन खुशियों से मनाएंगे।
वाह छोटी चिड़िया, तुम गरीब पक्षी भी जन्मदिन मनाते हो। अरे दो वक्त की रोटी तो मिलती नहीं ठीक से, और चली जन्मदिन मनाने।
हम गरीब जरूर हैं, लेकिन जो खुशियां हम एक दूसरे को देते हैं वो आप भी नहीं देती होंगी। हम अपनी जिंदगी में बहुत खुश हैं।
तो फिर क्या दे रही हो तुम अपनी बेटी को इस जन्मदिन पर?
मेरी मम्मा मुझे स्टोरी बुक ला कर देंगी।
मुझे तो पहले से पता था कि तुम्हारी मम्मा तुम्हें कोई सस्ती सी चीज ही ला कर देंगी। अच्छा मैं चलती हूँ, अगर तुम्हें अच्छे अच्छे भोजन खाने हो तो अपनी बेटी टुनटुनी को लेकर मेरे घर पर आ जाना और हमें अपने कालू का जन्मदिन मनाते हुए देखना। हम इस बार बहुत बड़ा फंक्शन करने वाले हैं।
ये कहते हुए गौरी कौवी वहां से चली जाती है।
मम्मा, मम्मा ये अमीर पक्षी हमेशा ऐसी बातें क्यों करते हैं जिन्हें सुनकर गरीब पक्षियों का दिल दुखे?
मेरी बच्ची ऐसी बातों पर ध्यान नहीं देते। इन अमीर पक्षियों के पास एक दूसरे को देने के लिए समय तो है ही नहीं, बस एक पैसा है जो ये एक दूसरे को देते हैं और ये सभी खुशियां पैसों से ही खरीदने की कोशिश करते हैं। बेटा, पैसा तो आने जाने वाली चीज होती है, कभी भी पैसे से प्यार ना करना, हमेशा रिश्तों और दोस्तों से ही प्यार करना। वो माँ बेटी ऐसे नदी पर बैठे बातें करती हैं।
हेलो गौरी, क्या कालू सो गया है?
हाँ कालू आपका इंतजार करते करते सो गया है।
मुझे आज ऑफिस में देर हो जाएगी, मैं सुबह आ जाऊंगा। और हाँ, मैंने अपने कालू के बर्थडे का केक ऑर्डर कर दिया है।
कल मेरी सहेली की शादी है, मैं तो सुबह सुबह वहाँ चली जाऊंगी। अगर तुम घर आओ तो सुबह कालू को नाश्ता दे देना।
दूसरे दिन कालू सोया हुआ था, तभी उसकी मम्मा गोरी उसे सोया हुआ छोड़कर अपनी सहेली की शादी में चली जाती है।
मम्मा मम्मा कहाँ चली गई? और पापा भी कल रात से घर नहीं आए। चलो मैं मोबाइल पर गेम खेल लेता हूँ।
कालू का पापा भी घर आ जाता है।
मैं इंतजार कर रहा था पापा, मम्मा कहाँ है?
बेटा, आपकी मम्मा अपनी सहेली की शादी में गई है और मैंने आपके बर्थडे का सब इंतजाम कर दिया है। और बेटा, आपने अपने दोस्तों को बता दिया है अपने जन्मदिन का।
हाँ पापा, मैंने बता दिया है, सब बता दिया है और ये भी बता दिया है कि मुझे रिमोट कंट्रोल वाली कार भी मिलेगी अपने जन्मदिन पर।
अच्छा, नाश्ता कर लेना और मोबाइल पर गेम खेल लेना। मैं दूसरे जंगल जा रहा हूँ, वहाँ मुझे कोई काम है। और हाँ, ये लो कुछ पैसे, अब तो खुश हो ना?
पापा, लेकिन मैं तो सोच रहा था कि आज आपके साथ नदी पर जाऊंगा और वहाँ थोड़ा खेलूंगा।
नहीं बेटा, आपके पापा बहुत मसरूफ होते हैं और मेरे पास खेलने के लिए समय कहाँ, अब मैं जाता हूँ।
ये कहकर कालू का पापा अपने काम पर फिर से चला जाता है। कालू उदास था, लेकिन वो उन पैसों से कुछ खाने की चीजें खरीदकर नदी की तरफ चला जाता है। वहाँ उसके दोस्त भी थे।
कालू, सुना है कि इस बार आपको रिमोट कंट्रोल कार मिलेगी जन्मदिन पर?
हाँ, वो भी बड़ी वाली कार मिलेगी इस बार, मेरे पापा मुझे वही ला कर देंगे।
कालू, तुम्हारे मम्मी पापा कहाँ हैं?
मेरी मम्मा अपनी सहेली की शादी में गई हैं और मेरे पापा मुझे पैसे देकर ऑफिस चले गए थे। पापा मुझसे कह रहे थे कि हमारे पास पैसे बहुत हैं लेकिन समय नहीं है।
और हमारे पास पैसे नहीं है, लेकिन एक दूसरे को देने के लिए समय बहुत है। मैं तो अपनी माँ के साथ हर जगह जाती हूँ।
रात हो जाती है और कालू अपने पापा का इंतजार कर रहा था। फिर वो भी गेम खेलते खेलते सो जाता है। ऐसे ही दो दिन बीत जाते हैं और कालू का जन्मदिन भी आ जाता है। उसके घर पर उसका केक भी पहुंच जाता है और उसकी रिमोट कंट्रोल कार भी। गोरी का फोन बजता है।
जी आप आए नहीं अब तक। मैंने आपको बताया था ना कि जल्दी घर आ जाना और कालू के साथ मिलकर केक काट लेना। मैं दूसरे जंगल जा रही हूँ, वहाँ एक फंक्शन है और मुझे भी अभी अभी पता चला है।
बोलती ही जाओगी या फिर मेरी भी सुनोगी? मैं रात से यहाँ नदी पार जंगल आया हुआ हूँ। वो क्या है ना, ऑफिस से कोई काम बन गया था, मैं घर नहीं आ पाऊंगा।
अगर मुझे ये बात पहले पता होती तो मैं अपनी सहेली से सॉरी कर लेती। आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया?
उसकी कार पहुंच गई है ना, तो फिर शाम को तुम जल्दी घर आ जाना। वो बच्चा है, खिलौने देखकर खुश हो जाएगा।
अपने पति की बात सुनने के बाद गोरी कालू से कहती है,
बेटा मैं दूसरे जंगल जा रही हूँ और आपके पापा किसी काम से बाहर गए हुए हैं, इसलिए हम दोनों माँ बेटा ही शाम को केक काटेंगे। और आपके दोस्त नहीं आए अभी तक।
मम्मा, मेरे दोस्त भी आने ही वाले होंगे और मम्मा आप भी शाम तक लौट आना, कहीं ऐसा ना हो आप भी पापा की तरह लौट कर ही ना आओ।
ये सुनकर गौरी भी चली जाती है और कालू के दोस्त भी आ जाते हैं। टुनटुनी भी अपनी मम्मा के साथ अपने टूटे से घर में अपना जन्मदिन मनाने की तैयारी कर रही थी।
मम्मा मम्मा मैंने गुब्बारे यहाँ लगा दिए हैं, कैसे लग रहे हैं मम्मा? मम्मा पता है, जब आप मेरे पास होती हो तो मुझे किसी दूसरे की जरूरत महसूस नहीं होती।
और मेरे लिए मेरी बेटी ही मेरा जीवन है।
कालू, बहुत हो गया इंतजार, अब अपनी मम्मा से पूछो कि वो कब आएंगी और कब केक कटेगा।
फिर कालू की मम्मा का फोन आ जाता है।
कालू मेरे बेटे सॉरी, मैं नहीं आ पाऊंगी और तुम अपने दोस्तों के साथ ही अपना केक काट लेना और हाँ, मेरे आने तक अपनी कार से खेल लेना।
ये सुनकर कालू रोने लग जाता है और उसके सारे दोस्त वहाँ से चले जाते हैं और कालू अकेला बैठा रो रहा था।
मेरे पास कोई भी नहीं है, अब मैं क्या करूं इस केक का और खिलौने का, मुझे कोई भी खिलौना नहीं चाहिए।
फिर ranochidiya और टुनटुनी कालू को अपने घर ले आते हैं। वहाँ सब मिलकर केक काटते हैं और कालू को उसका बर्थडे विश करते हैं। कालू के सभी दोस्त भी वहीं आ जाते हैं।
टुनटुनी, जो खुशियाँ आज मुझे आप सबने दी है वो कभी मेरे मम्मी पापा से नहीं मिली। इससे तो अच्छा होता कि हम भी गरीब ही होते, कम से कम मम्मा पापा पे समय तो होता।
इस तरह Greeb Chidiya ने अपना जन्मदिन सबके साथ सेलिब्रेट किया। ranochidiya की शादी अभी अभी हुई थी, इसलिए वो डोली में सवार होकर अपने ससुराल आती है। ranochidiya की शादी भूरा नाम के चिड़े से होती है, इसलिए jungle के सभी पक्षी बहुत खुश थे और वो ranochidiya को देखने के लिए उसके घर आते हैं। तब jungle के सभी पक्षी बारी बारी से भूरे चिड़े को और उसकी पत्नी रानो को बधाई दे रहे थे।
मम्मा मम्मा प्लीज आप मुझे भी ले जाएं, मुझे भूरा अंकल की पत्नी को देखना है।
बेटा तुम घर पर ही रहो, तुम क्या करोगी वहाँ जाकर?
मम्मा मुझे नहीं पता, मुझे देखना है नई दुल्हन को।
वो दोनों माँ बेटी ऐसे बातें कर ही रही थी कि तभी वहाँ गोरी कौवी अपने बेटे जग्गू को लेकर आ जाती है।
चिड़िया बहन, मैं तो जा रही हूँ नई दुल्हन को देखने। सुना है कि भूरा चिड़ा की पत्नी बहुत सुंदर है।
गुड़िया, मैं भी अपनी मम्मा के साथ जा रहा हूँ, मुझे तो मिठाई मिलेगी भूरा अंकल के घर पर।
मम्मा आप मुझे क्यों नहीं लेकर जाती?
अरे चिड़िया बहन, अभी वो छोटी बच्ची है, अगर जिद कर रही है तो ले चलो, कौन सा तुम उसे उठाकर ले जाओगी।
फिर ऐसे वो चारों भूरा चिड़ा की पत्नी को देखने के लिए चले जाते हैं।
तुमने ऐसे कौन से अच्छे काम किए थे जो तुम्हें इतनी अच्छी पत्नी मिल गई? मैंने तो सोचा था कि तुम्हारी पत्नी तुम्हारे जैसी होगी।
गोरी जी, कितने सुंदर तो है मेरे पति जी, क्या कमी है मेरे पति में?
गोरी बहन, आज का दिन तो लड़ाई का नहीं है, ये लो तुम मिठाई खाओ, और लाडो बहन ये लो आप भी मिठाई खाओ।
जब सब ये बातें कर रहे थे तभी जग्गू कौवे की नजर वहां रखे ranochidiya के हार पर पड़ती है और वो चुपके से उस हार को उठाकर छिपा लेता है। भूरा जी ने मुझे सब बता दिया है कि आप सब मेरे पति जी के पक्के दोस्त हो, इसलिए मैं भी आप सभी से मिलना चाहती थी।
मम्मा मम्मा, मुझे वॉशरूम आया है, मुझे जल्दी से घर जाना है।
जग्गू अभी तो आए हैं, थोड़ी देर तो रुक जाओ, थोड़ी देर में चलेंगे।
नहीं नहीं, मुझे बहुत जोर का वॉशरूम आया है।
जग्गू तो जल्दी से वहां से भाग जाना चाहता था क्योंकि उसने ranochidiya का हार जो चुरा लिया था।
मुझे अब जाना होगा क्योंकि जग्गू मुझे तंग कर रहा है। ये मिठाई मैं अपने साथ ही ले जाती हूँ, घर जाकर खा लूंगी।
ये कहते हुए गौरी कौवी जग्गू को वहां से अपने साथ लेकर चली जाती है। भूरा भैया, कल मैं आपके लिए अच्छा सा भोजन बनाकर तैयार रखूंगी, आप दोनों जरूर आना मेरे घर पर। ये कहकर लाडो भी अपनी बेटी को लेकर वहां से चली जाती है।
मम्मा मम्मा ये देखें, मैंने रानो आंटी का हार चुरा लिया है, अब ये हार मेरी मम्मा पहनेंगी।
अरे मेरा जग्गू तो बहुत तेज हो गया है और ये हार तो बहुत कीमती है।
क्या क्या इसे चोर बनाना है? कुछ शर्म करो, जाओ जाकर वापस करके आओ उसका हार। वो बेचारी क्या सोचेगी कि पहले ही दिन में उसका हार चोरी हो गया। शर्म करो।
अच्छा अब मेरा मुंह ना खुलवाओ, आप जो सारी जिंदगी करते आए हो मैं सब बता दूंगी जग्गू को। और हाँ खबरदार, अगर किसी को कुछ बताया तो मेरे जग्गू ने पहली बार तो चोरी की है और वो भी कितने अच्छे से, उन्हें तो क्या मुझे भी कुछ पता नहीं चला।
हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरा हार कहाँ चला गया? वो हार मेरी माँ की निशानी थी।
ranochidiya, हमारे घर तो लाडो चिड़िया और गोरी कौवे ही आई थी, और तो कोई नहीं आया। लेकिन लाडो चिड़िया तो ऐसी नहीं है, वो कौवी तो आते ही चली गई थी।
आप मानो या ना मानो, मुझे तो ये काम उस लाडो चिड़िया का ही लग रहा है। वो हार तो था ही कीमती। चलो हम लाडो चिड़िया के पास चलते हैं और पूछते हैं उसे जाकर। फिर वो दोनों लाडो चिड़िया के घर जाते हैं और वो लाडो का दरवाजा खटखटाते हैं। आ जाओ, दरवाजा तो खुला ही है।
लाडो बहन, इससे अच्छा तो ये था कि आप और कौवी बहन आती ही नहीं मेरे घर पर। आपने हमारी सारी शादी खराब कर दी।
भूरा भैया, क्या हुआ है? आप बताओ तो सही, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आया।
कहाँ है मेरा हार? तुम दोनों में से किसी एक ने मेरा हार चुराया है, या तुमने या फिर उस कौवी ने।
भैया, अगर आप चाहें तो मेरे घर की तलाशी ले सकते हो। आप किस हार की बात कर रहे हो? मैंने तो आपका हार देखा तक नहीं है।
मम्मा मम्मा, मैंने देखा कि जग्गू अपने पंखों में कुछ छिपा रहा था। जब मैंने उसे पूछा तो बोला वो मिठाई है।
तो फिर उसके बेटे ने भी अपने पिता वाले काम सीख लिए हैं। चलो ranochidiya, गोरी के घर जाते हैं। लाडो बहन, आप भी मेरे साथ चलो प्लीज, उस हार को ढूंढवाने में मेरी मदद करो।
फिर वो तीनों गोरी कौवी के घर की तरफ जाते हैं। गोरी कौवी ने अपने घर का दरवाजा बंद कर रखा था। तब चिड़ा दरवाजा खटखटाता है।
लो आ गया है भूरा चिड़ा, अब बेइज्जती होगी पूरे jungle में।
मुझे भी गोरी कहते हैं, अब मैं ये हार कभी भी वापस नहीं करूंगी।
वो फिर से दरवाजा बजाते हैं। गौरी बहन दरवाजा खोलो, रानो का हार खो गया है।
तो क्या मैंने चुराया है? चल भाग यहाँ से, बड़ी आई चोरी का इल्जाम लगाने वाली।
गोरी बहन, अगर आपने हार नहीं चुराया तो दरवाजा तो खोलो।
मेरी मम्मा को नींद आ रही है, आप यहाँ से भाग जाओ।
जग्गू था तो छोटा, परंतु वो पूरी तरह बुरा पक्षी बन चुका था। देखा भैया, अगर इन्होंने हार ना चुराया होता तो ये दरवाजा खोल देते, इसीलिए हार इनके घर में ही है। ये कौवी तो बहुत बुरी है। ये हार मेरी माँ की निशानी है, अगर ये हार मेरा नहीं रहा तो ये कौवी भी कभी इसे पहन नहीं सकेगी। ये मेरी बद्दुआ है। लाडो चिड़िया और भूरा जी, चलो घर चलते हैं। फिर वो तीनों वहाँ से चले जाते हैं और jungle में रात भी हो जाती है। भूरा जी, अब तो मुझे पूरा यकीन हो गया है कि मेरा हार उस गोरी कौवी के पास ही है। अगर उसने मुझे दुख दिए हैं तो वो हार उसे भी नसीब नहीं होगा। फिर अगले दिन गोरी कौवी जग्गू से कहती है,
चल जग्गू नदी पर चलते हैं, वहां चलकर ये हार मैं पहनकर तो देखूं कि ये हार कैसा लगता है। अगर ये हार किसी ने मुझे यहाँ पहने देख लिया तो खूब बेइज्जती होगी।
ये कहकर गोरी कौवी नदी की तरफ चली जाती है।
जग्गू तुम जरा ध्यान रखना, मैं ये हार पहनकर नदी के पानी में देखूं तो कि मैं कैसी लगती हूँ।
गोरी कौवी हार पहन लेती है और जग्गू इधर-उधर देखने लगता है। गोरी कौवी नदी के पानी में खुद को देख रही थी, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि वहीं पास में ही दो चोर चील उससे भी बड़े बदमाश चोर छिपे बैठे हुए हैं।
अरे यार, इतना कीमती हार मैंने पहले कभी नहीं देखा। चल इस हार को अपना बना लेते हैं। अगर प्यार से न माने तो उसके पंख काट देंगे और हार छीनकर वहाँ से भाग जाएंगे।
फिर वो दोनों बदमाश चील आकर गोरी पर हमला कर देते हैं।
छोड़ो मुझे, तुम दोनों छोड़ो मुझे, मैं तुम्हें अपना हार नहीं दूंगी।
तो फिर पंख काट कर ले जाए तुम्हारा।
मम्मा मम्मा आप दे दे, ये आपको वरना बहुत मारेंगे।
जग्गू, मेरे जग्गू बेटा, तुम भाग जाओ यहाँ से, मैं इन्हें ये हार नहीं दूंगी।
गोरी कौवी तो मुकाबला करती है, परंतु वो चील चोर तो उसका पंख काटकर वो हार उतारकर अपने साथ लेकर भाग जाते हैं।
मम्मा मम्मा ये क्या हो गया, आपका तो पंख ही कट गया।
गौरी कौवी तो खून में लथपथ पड़ी थी। kalukauwa भी वहां पर आ जाता है।
पापा पापा, चोर मम्मा का हार छीन ले गए और उनका पंख भी काट दिया।
गोरी, उस ranochidiya की बद्दुआ लगी है तुम्हें। अब तुम ऐसी ही सारी जिंदगी बिना पंख के बैठकर ही गुजारना।
गौरी कौवी तो रोई जा रही थी और उसे बुरे कामों की सजा भी मिल जाती है। दोस्तों, ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि ranochidiya का हार किसने चुराया था? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।